गुद मॉरिंग गाइज, मेरे नाम अनुराग अगरुवाल है और मैं हूँ एक बिसनस कोच और पबिस्कुरिंग ट्रेनर हूँ और आज का हमारा विशे है कि कैसे आपको अपने गुस्से को कंट्रोल करना है अगर आप बिसनस्मेन हैं और आपको गुस्सा आता है आप समझ जूटों को मुस्कुराते हूँ देखा है तो जूटे इनसान जो होते हैं मुस्कुराते हैं और जो सच्चे लोग होते हैं वो गुस्सा करते हैं लेकिन अगर आप एक बिसनस्मेन हो समझ लो आपको समझदार बनना है वो लोग जो गुस्सा करते हैं वो चाहे सच्चे होत सरप 25–26 की तरह आपने आपको नदिया जिए, और दूसे को भी जिलाता है। वो ये कहता है Barbara, ची मिंट होने रहे है नहीं कि ऑफिरें समक्राइम इंसान हमेशा हारता है, एको नहीं रखता, गुसा नहीं रखता, अर्गमेंट नहीं करता, बहस नहीं करता, आपको हमेशा यह देखता है कि फाइदा कहां पर हो रहा है, मेरा फाइदा कहां पर है, एको क्या मिलने वाला, आपको कुछ नहीं मिलने वाला, दूसरे को जीतने तो और आपको क्या चीए आपको धंदा चीए धंदा निकालो समझधार इंसान वो होता है जो धंदा निकालता है आपको सच बनके करना क्या है आपको गुसा करना क्या है समझधार बनिये चलाक बनिये और किसी भी हारत में अपने गुसा नहीं करना है जब गुसा नहीं आता अगर आप गुस्सा आने पर अपने चोंच को बंद कर लो, आप मुग को बंद कर लो, जो कि बहुत मुश्किल होता है गुस्सा आने पर, अगर गुस्सा आने पर अपने चोंच को बंद रखते हो, बिल्कुर ने खोलते हो, तो मुश्किल में आप कभी नहीं पड़ोगे, आ आप जानतें कितनी exuberant price आप पे करतें, आपके सारी employees, आपके करम चारे आपके छोड़ के जाने की बहुत- बहुत बहुत बरा reason होता है आपका गुसा आना. गुसा करतें क्यों? मैं मानता हूं, employees आपके काम नहीं करतें. मैं मानता हूँ कि गुसे आपकी जो इंपलाइस है वो काम नहीं करते आपके इंपलाइस है iau से टाइम पर नहीं आते जो आपने काम दे रखखे वो काम करते नहीं हर वक्त वजबी साथ सर के ओपर कुछ नहीं होता, कुछ आयर नहीं होता, कुछ चेकर नहीं होता हम लोग जरूर थोड़ा सा काम चोरी करने कोश करते हैं हम लोग करते हैं, ओनर्स करते हैं तो क्या इंप्लॉइस नहीं करते होंगे मैं ये नहीं करा कि आपको उनको लेट्टूट दिना है सिस्टम को ऐसा बना के रखो उसके उपर की टीम के जो उसका जो हरारकी में उसका जो लीडर है उसको ऐसे बना के रखो कि ताकि वो चेक करें आपका काम नहीं है उनको ढांटना आपका काम नहीं है गुष्से को करना गुष्सा किया नहीं कि आपका अपना पैसा है वो underlying हो जाता है बैने इक बार وीडियो में कहाता है डो क्रोड़ पर अगर आपने लिने है और जिस्से लिने है अगर आपने एक बार गुष्सा कर दे तो एक कोड़ पर बाय बाय कर देना, इमप्लाई को अगर आपने गुसा कर देना, अगर वो देर से आता है, अराम से उसके पुरा बैट करके उससे पूछे, रीजन एक सबसे बड़ी आ तरीका होता है, बैट करके पूछो नहीं यार, क्या फरक पड़ता है, बैट जाओ, हो सकत है कि आपने उसको भेजाओ किसी काम के लिए, हो सकता है, इस सिकान से वो लेट आया हो, हो सकता है कोई कोई और रीजन हो, हो सकता है, घर में उसके कोई आ गया हो, हो सकता है कि उसकी बाइक खराब हो गई, कार उसकी खराब हो गई, रीजन बहुत सारे हो सकते हैं, हो सकता ह हम लोग गलती करते हैं, हम लोग ही जान मुश्किन को के काम देते हैं, कोई ना कोई ऐसा रीजन होता है, जिसमें हम बाद में हम लोग अंबरेस होते हैं, जब इस पात का पता चलता है, तो मैं आपको यही कहूंगा, कि हो सकता है, उसके अंदर उसके इतनी गलती ना हो, उसस बार भी अपने गुसा कर दिया, आपके जितने भी कहुए कतनों का, आपके कहुए करमों का, कोई फैदा नहीं होगा, सब का सब खराब हो जाएगा, दोस्तों सोच के दिखो, जो दूसरे इंसान के दर जो क्रोमसम्स हैं, वाई क्रोमसम्स, एक्स क्रोमसम्स, जो को उसके मात मता-पिता से मिलते हैं, अगर आपके भी वही क्रोंसम्स होते हैं, वही जीन्स आपकी भी होती, वही अब्रिंग आपकी भी होती, वही स्कूलिंग आपकी होती, वही प्रोस आपका होता, वही मता-पिता, जैसे उस इसनान के, जिसने आपके साथ ने बुरा किया है, जो गु क्या, आप भी वैसा ही रियक्ट ना करते हैं, जैसे उस इंसान ने आपके साथ में रियक्ट किया, जिसके कांसे आपको गुस्सा आया। गुष्टा करने से पहले अपने आपको ढाल कर देखो कि अगर मैं भी ऐसे ही होता वही जीन्स होती, वही मेरे अब्रिंग होती, वही मता-पिता होते वही क्रोमसम्स होते तो मैं भी ऐसे रिएक करता ना, आप गुष्टा कम आएगा लोग विभार में, इंटर पॉसल स्किल्स में, जब भी आपके संबंदों की का सिकर आता है, तब एक बात का ख्या रखना, that you is the most important word and I is the least important word. लेकिन भी पॉब्लिक स्विंग में, एकदम उल्टा, एकदम विपीत में कहता हूँ, जब भी आप मच पर आते हो, आपके हालत खस्ता होती है, हालत खराब होती है, बटरफ्लाइस होती है, टांगे काप रही होती है, और मुह सूख रहा होता है and you are short of words, तब हमेशा कहता हू जब भी आप मच पर आते हो, you are addressing people, you are addressing audience, उस वकात पर आपको उल्टा कहना है, आपने ये कहना है that I am the most important word, you is the least important word, ये समझ के चलो कि सब के सब लोग जो सामने बैटे हैं, उन सब लोग ने आप से करसा लिया हूँ, they all have taken loan from you and today they have come here for the extension of the loan and tell yourself that I am not going to give them any kind of extension, let them beg, इस धं से अगर आप अपने आपको आटो सेजेशन दोगे, ये कहकर कि मैं सब सिधा इंपॉर्ण्ट हूँ और ये सब के सब बेवकूफ हैं, ये सोचों के बढ़िया है, लेकिन लोग अधार में, इंटर पॉजल स्किल्स में एकदम विप्रीत एकदम उल्टा होता है, आपको हमे आपके लिए मेरे लिए हजारों लाकों लोग जो आउट हैं, बार हैं, इस हौल से बार हैं, उन सब के लिए एक चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्ण्ट है, और वो क्या है? वो है फिलिंग वाफ इंपॉर्ण्ट हर इंसान को नेम चाहिए, फेम चाहिए, अडेंडिट नहीं करना, जब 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 आप डिसाइस करते हो, अपने इंप्लॉईज को, अपने वेंडर्स को, अपने कस्मर को, आपनों खूते हो, आपको दुश्मन बरते हो, आपको दोस्त नहीं मरते हो, गुस्टे को बिना सीखिया आप लोग, देखिए हमेशा गुसा आने पर आपको चुप रहना है, ठेंक्यू भी बुलना पड़ेगा आपको, मान लीजे, दोजान इंसान आपको गुसा कर रहा है, वो क्यों कर रहा है, या तो वो, अगर किसी इंसान ने आपको गुसा किया गी, या तो वो जैलिस है आपसे, अगर आपसे जैलिस है तो आपको क्या कर करता है तो आपको क्या करना चाहिए आपको थेंक्यू बोलना चाहिए तो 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 आपको चुप कियो रहना चाहिए, अगर आप सही हो, तो आपको गुसा करेंगी जूद क्या है, अगर आप सही हो, तो आपको गुसा करेंगी जूद क्या है, तो चुप रहना चाहिए ना, और अगर आप सही हो, तो आपको गुसा करेंगी जूद क्या है, तो आपको चुप रहना है तो हमेशा ख्याल रखे, या तो आपको थेंक्यू बोला है, या आपको चुप रहना है या तो आपको थेंक्यू बोला है, या तो आपको थेंक्यू बोला है, या आपको चुप रहना है Never lose temper, use temper मतलब क्या का मैंने Never lose temper, use temper आपको इसका example देता हूँ जब भी आप गुसा करते हूँ देखो मैं हमेशा कहता हूँ गुसा नहीं किया तो क्या होगा आपके बच्चे जो हैं वो काम नहीं करेंगे आपके employees काम नहीं करेंगे तो आपको गुसा तो रखना है लेकिन कौन सा एक्टिंग करनी है Never lose temper, use temper आपको एक्जाम मत देता हूँ मा लिजए आपका कोई employee है आपने उसको काम दिया है अगर आप गुसा करते तो आप क्या कहोगे कि ये काम किया तुमने छे काम दिये थे तुम्हें एक काम किया अगर इसी दिया काम से बाहर निकाल दूँगा क्या होगा भीया काम ये ना तुम्हारा मैं तो छोड़ रहा हूँ मैं तो जा रहा हूँ इस काम से बोलने की तमीज़ तुम्हें है नहीं उसकी जगाँ पे lose temper पर उसको बोलो यार सुनो यार तुम्हें छे काम दिये थे तुम्हें एक काम किया है अगर इसी दंग से एक काम करोगे न दोस्त इस दंग से मारुती में इस दंग से उन्धाई में आते रहोगे आप कभी हॉन्डा में कभी ट्योटा में कुभी श्कूडा में नहीं आप आओगे क्या होगा ये वो तरीका है जिसे कि आप अपने गुसे को दिखा रहे हो आप लूस नहीं करे हो जब ये आप लूस करते हो आपका टोटल कंट्रोल अपनी बॉड़ी के उपर से नहीं रहा ता खतम हो जाता है आपके हाट टेंबल कर रहे होते हैं आपके ठांगे टेंबल कर रही होते हैं आपके आवाज जो है भर रा चुकी होती है बहुत तेस तेस बोल रहे होते हैं चला चला के आप बोल रहे होते हैं और साथ में आपको कंट्रोल बिल्कुल नहीं होता और जब यूज करते हो तो आपकी body language के उपर आपके शब्दों के उपर आपके हाब वाव के उपर आपके हर एक चीज के उपर body भी और आपके word के उपर पूरा control आपका होता है आप नपे तुले उतने ही शब्द निकालते हो जितने आपको निकालने चाहिए उतना ही कहते हो उतना ही तराजू के इंदर नाप करके उतने ही शब निकालतों जितने आपको निकालने होते हैं तो यहीं तुम्हें कह रहा हूँ कि never lose time पर lose time पर करने पर आपके employees आपके हाथ से जाएगा लोग आपसे दुश्मनी करेंगे आपके family members चाहिए आपसे दुश्मनी नव भी करें लेकिन बुरा मानते हैं लेकि वहीं पर use करने पर आपने अपनी बात को कहे भी दिया आपने गुसा दिखा भी दिया employees के पर गुसा दिखाना जो है वो जरूरी होता है तब वो काम करते हैं तो आपने बिलकु कंट्रोल में रह करके उतना ही बोलना है जितना आपको बोलना चाहिए और यह कैसे possible पाएगा यह तरही पाएगा जब आप गुसे के नातक करोगे गुसा दिखाना जुरूरी होता है employees को दिखाइए करिये मत दिखाइए never lose temper, use temper जब भी आपको गुसा आए ना अपने स्किन को ठाके पिंच करो अपने आपको पिंच करो और तब तक करते हो जब तक आपको दर्द नहीं होता है जबर्दस खुन ना निकलने वाली नौबत आ जाए तब तक अपने आपको पिंच करते हो ये एक तरह की punishment है जो आपने आपको दोगे ऐसे कर सकते हो आपको बिलकुर एक detective किता सोचना है कि जैसे एक detective होता है एक दब बात की तह में घुजाता है अंदर खुस करके पता करता है कि वो reason क्या है जिसके कान से ऐसा कुछ हुआ है जो हुआ है तो किम हुआ है इसी डंग से आपको introspect करना है रेट्रोस्पेक करना है किस कारण से किन लोगों पर किस जगा पर किन किन बातों पर आपको गुस्सा आता है इंपल इंपलाइस पर आता है सिमिलिंग पर आता है तो उन सब लोग का नाम लिखो किन किन जगाओ पर आता है आपको गुस्सा वो लिखो किन किन बातों पर आता है वो लिखो जब इस डंक से आप रेट्रोस्पेक करोगे एक डिटेक्टिव की तरहा तो अपने गुसे को करना आपके लिए जादा इसर हो जाएगा दोस्तों अगर आपको इस पॉब्लिस फुइंग कोर्स को या बिजनस कोर्स को जोईन करना है डैली में आके अगर आप रहना चाहते हैं एजे पीजी आप रह सकते हैं उपर लिखिवा निबर बे आप कॉल कीजे और मेरे ख्याल से आपने इस चैनल को सबस्काइब तो करी लिया होगा और साथ में जोसके बेल आइकन है उसको भी अपने हिट सुरू किया होगा आप चाहें तो इस वीडियो को अपने बिजनस फ्रेंड के आप में शेयर कर सकते हैं लाइक कर सकते हैं अगर आपके बाद कोई भी सेजेशन है तो आप नीचे की तरफ कमेंट सेक्शन में जाके इसको सूल लिकिए हम लोग बहुत शौक्स इसको पढ़ते हैं हम लोग मिलते हैं मेरी नेक्ट वीडियो के देब बाबाई शबकर बीसिंग याप गुदाइट